Netflix की अब तक की सबसे पॉपुलर सीरीज स्ट्रेंजर थिंग, जो कि 2016 में रिलीज हुई थी और अब तक इस सीरीज के 4 सीजन रिलीज हो चुके हैं। ये सीरीज एक साईफाई थ्रिलर पर बेस्ड थी और यही नहीं बल्कि इस सीरीज में एक टीनेजर्स का ग्रुप अपने शहर में हो रहे मिस्टीरियस और सुपर नेचुरल घटनाओं से अपने फ्रेंड्स और फैमिली को बचाने के लिए एक से बढ़कर एक कारनामे करते हैं। और इस सीरीज का मेन कैरेक्टर थी एक 11 साल की लड़की 11, जिसके पास एक स्पेशल पावर्स और कैपेबिलिटीज थी और क्यों इस लड़की को बचपन से ही लेबोरेटरी में बंदी बनाया गया था, ये सब कुछ इस सीरीज में दिखाया गया है। पर अब सवाल ये उठता है कि क्या सच में ये सीरीज एक सच्ची घटना पर बेस्ड थी? सब कुछ डिटेल में जानने के लिए पूरी वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, तभी आप इस सीरीज की असली घटना पूरी तरह से समझ पाए। आप में से कई लोगों को ये नहीं पता होगा, पर स्ट्रेंजर थिंग के डायरेक्टर्स डफर ब्रदर्स ने इस सीरीज के रिलीज से पहले इसका नाम the Montauk project रखा था और कंस्पिरेसी थियोरिस्ट के हिसाब से the Montauk project एक Secret मिलिट्री एक्सपेरिमेंट था जो कि यूनाइटेड स्टेट गवर्नमेंट ने इलीगली आम जनता से छुपाकर अपनी माइंड कंट्रोल टेक्नोलॉजी को और एडवांस बनाने के लिए परफॉर्म किया था। और साथ ही इस मॉन्टॉक प्रोजेक्ट में time travel, inter dimensional travel और यहाँ तक Aliens के existence पर भी Research हुई थी।
Do they want to help us? Do they want to harvest us?
और इस project का नाम the Montauk project इसलिए रखा गया था क्योंकि इस प्रोजेक्ट को एक्चुअली में न्यूयॉर्क के मॉन्टॉक में मौजूद एक मिलिट्री बेस कैंप हीरो में ही परफॉर्म किया गया था।
The big question is,
और इस एक्सपेरिमेंट के शुरू होने से पहले ये कैंप हीरो वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान ईस्ट कोस्ट को डिफेंड करने के काम आता था। पर वॉर के एंड होने के बाद यूनाइटेड स्टेट गवर्नमेंट ने नाजी साइंटिस्ट को हायर कर ये एक्सपेरिमेंट सीक्रेटली परफॉर्म किया था। तो अब वापस आते हैं कि ये सब शुरू कैसे हुआ था और अगर ये प्रोजेक्ट इतना Secret था तो डायरेक्टर्स और आम लोगों को इसके बारे में पता कैसे चला। तो इस सब की शुरुआत तब हुई जब Preston Nicol और पीटर moon नाम के दो शख्स साल 1992 में एक book the Montauk Project experiment in time publish करते हैं और इस बुक में प्रेस्टन निकोल्स ने अपनी लाइफ पर बीती सच्ची घटनाओं के बारे में बताया।
Well, time is essentially like a real estate. In other words, as you and I can walk through real estate from point A to
तो ये सब घटना पूरी डिटेल में समझने के लिए हम लोगों को समझना होगा साल 1943 में हुआ फिलाडेल्फिया प्रोजेक्ट। फिलाडेल्फिया प्रोजेक्ट एक तरीके का ऐसा प्रोजेक्ट था जहां पर यूएस गवर्नमेंट अपनी शिप्स को रडार टेक्नोलॉजी की पकड़ से बचाने के लिए कुछ Experiment perform करती है।
She's gone.
इसलिए यूएस गवर्नमेंट इस एक्सपेरिमेंट में यूएसएस एल्ड्रिच शिप के ऊपर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बनाती ताकि ये शिप रडार के डिटेक्शन से बच पाए। और एक दिन इसी एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करते हुए जैसे ही साइंटिस्ट इस शिप के ऊपर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेस डालते हैं, ये शिप अचानक से ही सबके सामने गायब हो जाती है। लेकिन कुछ देर बाद ये शिप वापस तो आती है, लेकिन तब कुछ भी पहले जैसा नहीं होता। उस शिप में मौजूद क्रू की हालत हद से ज्यादा खराब हो जाती है, कुछ बीमार हो जाते हैं और कुछ पागल तक हो जाते हैं और उस शिप में मौजूद कुछ लोगों की बॉडी तो उसी शिप में फ्यूज तक हो जाती है। पर उस टाइम उस शिप पर दो और लोग मौजूद थे जो शिप के वापस लौटने के बाद खुद वापस नहीं लौटते, क्योंकि वो शिप के गायब होते वक्त शिप से ही कूद जाते हैं। जी हाँ, और ये दो शख्स थे डंकन कैमरन और एड कैमरन। और इस बुक के हिसाब से डंकन और एड कैमरन उस दिन टाइम में ही कहीं खो जाते हैं और आगे फ्यूचर में ट्रैवल कर लेते हैं। अब इस वीडियो में हम बात करेंगे 70s और 80s के पीरियड, जो कि मॉन्टॉक एक्सपेरिमेंट की एक्चुअल टाइमलाइन थी, जहां पर साइंटिस्ट ने hypnosis और ब्रेन wash की मदद से Duncan Cameron की will के against जाकर
I watched what had been marvelous, cooperative, wonderful.
For the journeys on the desolate tip of Long Island known as the End, or maybe.
उनसे कैंप हीरो में हो रहे experiments में पार्ट लेने के लिए मजबूर किया जाता है, जहां पर कई तरह के मिस्टीरियस एक्सपेरिमेंट्स उन पर परफॉर्म किए जाते हैं। जैसे कि एक एक्सपेरिमेंट जिसका नाम था साइकोट्रॉनिक मूवमेंट, जहां पर गवर्नमेंट एजेंट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की मदद से लोगों के दिमाग में दूसरी थॉट्स डालते और इस Experiment में लोगों की सोचने की शक्ति को मैनिपुलेट करा जाता है।
As you focus on the center of this.
अब आपको ये बताते हैं कि कैंप हीरो में डंकन कैमरन और साथ ही 40-50 और बच्चों पे अलग अलग तरह के एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए जाते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे ये कहानी तो डंकन कैमरन पे बेस्ड है, इसमें प्रेस्टन निकोल्स कहाँ पर है? तो अब आप लोग को ये बता दें कि डंकन कैमरन मॉन्टॉक प्रोजेक्ट के टाइम पर एक बच्चे थे। वहीं पर प्रेस्टन निकोल्स जो कि राइटर है इस बुक के, उन्होंने उस टाइम पर इन एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करने के लिए यूएस गवर्नमेंट की मदद करी थी। डंकन कैमरन ने एक इंटरव्यू में ये भी बताया कि जो ये एक्सपेरिमेंट उन पे परफॉर्म किए जाते वो हद से ज्यादा ब्रूटल होते। कुछ एक्सपेरिमेंट में तो उनको वायर से लपेटकर इलेक्ट्रिक शॉक तक दिए जाते थे। और आखिरकार जाकर डंकन कैमरन के ऊपर the unseen eyes नाम का एक एक्सपेरिमेंट किया जाता है, जहां पर Duncan Cameron अगर उस टाइम पर कुछ भी सोचते हैं तो
Suspected patients using psychedelic drugs.
He received.
वो टाइम वोर्टेक्स में अपीयर हो जाता है।
When patients were released from the
और इसी एक्सपेरिमेंट के दौरान जब डंकन कैमरन फोकस कर रहे थे, तभी अचानक से टाइम वोर्टेक्स पे 1943 वाला फिलाडेल्फिया एक्सपेरिमेंट खुल जाता है। एग्जैक्ट वही टाइम जब शिप फिलाडेल्फिया प्रोजेक्ट से गायब हुआ था, वो एक्चुअली में उस टाइम पे गायब होकर 1983 में अपीयर होता है। और उस टाइम पर 1940s वाले डंकन और एड कैमरन जो कि बड़े थे और उस टाइम पर शिप से कूदे थे, वो एक्चुअली में 1983 में अपीयर होते हैं, जिसके बाद जाकर 1983 वाला डंकन कैमरन 1943 में टाइम ट्रेवल करता है और 1943 वाला डंकन कैमरन 1983 में ट्रैवल करता है। ये दोनों एक्चुअली में अपने अपने टाइमलाइन में स्विच करते हैं। एंड में जाकर कैंप हीरो में चल रहा ये एक्सपेरिमेंट तब जाकर बंद कर दिया जाता है जब इसी टाइम वोर्टेक्स के दौरान एक मॉन्स्टर अपीयर होता है और ये मॉन्स्टर लैब को ही डिस्ट्रॉय कर देता है। इसीलिए उस टाइम पर सारे टाइम वोर्टेक्स और मशीन्स बंद कर दी जाती है। अब ये सब घटना सुनने के बाद आप सभी लोग कंफ्यूज हो गए होंगे। कोई बात नहीं, मैं भी कंफ्यूज हो गया था। और यहाँ तक कि जब ये बुक रिलीज हुई थी तो काफी लोगों ने ये सवाल तक उठाए थे कि राइटर झूठा है या राइटर पागल हो चुका है। जिसके बाद एक और शख्स लॉफ्रेनो the Huffle post को इंटरव्यू में बताते हैं कि वो भी जिन बच्चों पर मॉन्टॉक project के दौरान experiment हुए थे उन्हीं में से एक है और उनको kidnap कर कर उन पर कई experiment perform हुए थे।
To get out extra reef so that they can see if we need the wetsuits. But that wasn't necessary after about 2 years when everybody started.
इन सब की बात सुनने के बाद कुछ रिसर्चर मॉन्टॉक प्रोजेक्ट की तहकीकात करने के लिए, उसकी सच्चाई पता लगाने के लिए कैंप हीरो में कई तरह के रिसर्च और इन्वेस्टिगेशन करते हैं। हालांकि कैंप हीरो में रिसर्च के दौरान कोई खास ठोस सबूत तो नहीं मिलता, लेकिन हाँ, इनको इन रिसर्च के दौरान ये तो जरूर पता लगता है कि CIA ने 1950s से 60s के पीरियड में सच में MK ultra नाम से एक माइंड कंट्रोल प्रोजेक्ट न्यूयॉर्क के आसपास सच में परफॉर्म किया था, जिसमें कई टीनेजर्स और बच्चों पर कई अजीबो-गरीब एक्सपेरिमेंट परफॉर्म हुए। और यही नहीं बल्कि रिसर्चर्स को ये भी पता लगा कि उस टाइम पर रशिया में इसी टाइम पीरियड में एक रियल लड़की Neena कोलेगिना के ऊपर भी कई mind control experiment perform हुए थे, क्योंकि Neena कोलेगिना के पास psychic और Telekinesis जैसी powers थी और यहां तक कि वो चीजें बिना टच करे ही मूव कर सकती थी।
The same energy fields that enabled people like Ingo Swann to lead rare talent for moving objects by force of will alone, PK, were made in a Russian hotel room. The pulsing magnetic fields of machines, Earth, moon, sun.
और शायद यही वजह थी कि स्ट्रेंजर थिंग्स के एक एपिसोड में जब 11 की पावर्स दोबारा से वापस लाने के लिए डॉक्टर ब्रेनर उसको लैब में वापस ले जाते हैं, तो उस एपिसोड का नाम ही डफर ब्रदर्स ने Neena project he रखा था, जिससे ये बात तो तय होती है कि 40s और 60s के बीच यूएस और रशिया में
Universe, I will talk about the mysterious Nina project that we will see.
To create a so-called Manchurian candidate.
actually में माइंड कंट्रोल Experiment किए गए थे, जिसमें से एक Neena project भी था।
What is the extent of these brainwashing experiments?
तो शायद इतनी सारी चीजें सिर्फ एक इत्तेफाक नहीं हो सकती। आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।